Hi everyone, welcome back to shraddhagallery। मैं हूँ श्रद्धा। तो चलिए फ्रेंड्स, बहुत ही डिलीशियस टेस्टी healthy Recipe बनाते हैं। अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और प्लीज़ फ्रेंड चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना है।
हे गाइस, चलिए आज बच्चों के लिए ख़ास दो रेसिपी है, तो वीडियो को पूरा देखिए। सबसे पहले पैन में हम oil डालेंगे। oil बहुत अच्छी तरह से गर्म हो गया है, तब हमको यहाँ पर आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच हम राई डालेंगे। और मैंने यहाँ पर आधा ही प्याज डाला है, आप पूरा प्याज डाल सकते हैं। अब बच्चों के अकॉर्डिंग ही आप कुछ यहाँ पर वेजिटेबल्स ले सकते हैं जो उनको पसंद है। तो देखिए मैंने यहाँ पर पत्ता गोभी लिया है, उसको अच्छे से मिलाएंगे और अच्छा लगा है ये फ्रेंड्स नाश्ता। वीडियो को पूरा देखिए, बच्चों को बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। दो से तीन चम्मच मैंने हरे हरे मटर डाले हैं और गाजर है, उसको बहुत ही बारीक बारीक कट कर कर डालना है। अच्छे से इसको मिलाइए और अच्छे से हमको पकाना है। तो अभी मैंने लास्ट में दो से तीन हरी मिर्ची है और शिमला मिर्ची है, तो एक से दो चम्मच है। तो शिमला मिर्ची जल्दी ही पक जाती है। तो चलिए अभी बहुत अच्छी तरह से हमने मिला लिया है इसको। अब हम haldi डालेंगे। haldi से तो अच्छा कलर और टेस्ट आता है। चलिए ये सब रेडी हो गया है। अब इसको ढक्कन लगाकर कम से कम दो मिनट तो भी हमको पकाना है। अच्छे से ये सॉफ्ट स्मूथ हो जाते हैं, हमारी सब्जियां सारी अच्छे से पक जाती है। तो ये हो गया है। अब हम इसमें ना आगे बहुत ही मेन इंग्रेडिएंट्स है फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिए। इतना हेल्दी नाश्ता है, आप भी अगर एक चम एक प्लेट ये नाश्ता खा लेंगे तो दिन भर भूख नहीं लगेगी आपको। अब मैं मैंने थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाला है और एक ग्लास पानी डालकर इस पानी को आपको हाई फ्लेम पर बहुत अच्छी तरह से बॉईल करना है। तो देखिए बॉईल हो गया है। अब है मेन इंग्रेडिएंट्स जो हेल्दी है। तो देखिए समर में मैंने गेहूं के आटे की सेवई बना बना कर रखी थी। तो देखिए बाहर से बना के लाती हूँ मैं और साल भर हम इसको फिर इस इस तरह से नाश्ता बनाकर खाते हैं। तो ये बच्चों को और बड़ों को सभी को बहुत अच्छा लगता है ये नाश्ता। तो देखिए अब बस एक से दो कटोरी सेवई है, सेवई सारा इसमें ऐसा डाल दीजिए और हमको अभी इसको पकाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे जैसे सेवई अच्छे से पकेगी तो ये जो पानी है ना वो पूरा पी लेती है सेवई, तो सूख जाएगा पानी धीरे धीरे। और जो हमारी सेवई बनकर जब रेडी हो जाएगी तो बिल्कुल आपको नूडल्स या मैगी जैसे इसकी लुकिंग आती है। और ये हेल्दी है क्योंकि ये गेहूं के आटे से बनी है। तो देखिए धीरे धीरे सारा पानी सूख गया है और इस तरह से ये सेवई बनाना है। बहुत अच्छी लगती है खाने में, पोहे से तो मुझे ये अच्छी लगती है और ये हेल्दी भी है। एक प्लेट खा लिए तो आपको ना दिन भर भूख नहीं लगेगी। तो चलिए देखिए ये हेल्दी हमारा नाश्ता बनकर रेडी हो गया है। इसको ना आप बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में दीजिए, बहुत ही हेल्दी है। तो चलिए अभी हम फटाफट से नेक्स्ट रेसिपी बनाते हैं। तो पहली रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक फटाफट से कर दीजिए और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। अब देखिए मैंने यहाँ पर आधा कटोरी से थोड़ा ज़्यादा है cheese लिया है, उसको ग्रेट करना है। यहाँ पे मैं बस पाउडर मसाले यूज़ करूँगी, कुछ और यहाँ पर यूज़ नहीं करने वाली हूँ मैं। तो मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी, नमक, गरम मसाला, थोड़ा सा चाट मसाला और बस इतना ही मसाला मसाला डालेंगे हम। और एक आलू है बॉइल्ड पोटैटो, तो इसको ना अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर दीजिए और इस तरह से छोटे-छोटे हम बॉल्स बनाएंगे। अब जब हम रोटी के लिए नॉर्मल गेहूं का आटा, आटे का डो बना के पहले ही रखा है मैंने, तो बस अभी इसको फील करना है। और जिस तरह से हम नॉर्मल यानी जैसे आलू की स्टफिंग भरते हैं उसी तरह से करना है। और बस पहले हाथों से इसको ऐसा फैलाना है, यानी सब तरफ अच्छे से ये cheese फैल जाता है और जो हमारा पराठा बनता है बहुत ही टेस्टी बनता है। और मैंने इसको लोहे के तवे पे बनाया है, जैसे हम मैं हर दिन नॉर्मल रोटियां भी इसी पे बनाती हूँ। और बस अभी फटाफट दोनों साइड से बहुत ही भर भर कर घी लगाइए। तो देखिए इस तरह से ये बहुत ही बढ़िया टेस्टी, बच्चों को तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो इस तरह से रेसिपी मैंने बनाई हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, इन दोनों रेसिपी में से आपको कौन सी रेसिपी सबसे ज़्यादा अच्छी लगी वो कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। देखिए कितनी अच्छी तरह से cheese का पराठा बनके रेडी हो गया है। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.